नमस्कार दोस्तों तैयारीन यूटूब में आपका स्वागत है इस वीडियो में हम RRB के द्वारा लाया गया नोटिफिकेशन जो है 30 अक्टूबर में उसके बारे में हम बात करेंगे तो इसमें हम देखते हैं कि यहां पे लिखा है कि the result processing of the first stage CBT is in the final stage list of the candidate shortlisted for the second stage CBT for each RRB based on their merit and post preference यहां पर साब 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 बोला गया है कि आपका जो merit है और post preference के धार पर यह result जादी किया जाएगा is likely to published on or before the 5th November मतलब आपका जो first stage CBT का रिजल जो है 5 November को या उससे पहले भी आ सकता है along with और क्या जानकारी देगा along with the actual mark and normalized score mark of the candidate जो actual mark जो score किया रहा है candidate उसके जानकारी भी हमें मिलेगी और जो paper tough puts लिया गया था जिस तारिक को उसमे normalized mark जो मिलेगी उसकी भी आपको जानकारी दी जाएगी ठीक है और क्या हम देखते हैं कि यहाँ पर बोला रहा है इसमें आपको नोट करने के लिए आरवट भी ने बोल रखा है ठीक है और क्या है हम देखते हैं कि यहाँ पर क्या लिखा है लिखा है कि the syllabus for the various exam trade has been published on the official website ठीक है और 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 भी थूद लिंक जो भी वेबसाइड है और यही बस आपको बताना थे इस वीडियो में तो उमीद है दोस्तों आपको यह वीडियो पसंद आया होगा जी दोस्तों एक और बात में आपको बताना चाहता हूँ इसमें बहुत जल्द exam trade जो की electricity and trade पर मैं वीडियो चल दी बनाने वाला हूँ तो आप हमारी चैनल के साथ बने रहे और इसे प्रमोट करिए इसे सपोर्ट कीजिए तो धन्यवाद दोस्तों इस वीडियो देखने लिए धन्यवाद दन्यवाद